क्या आपको भी मोबाइल से फ़ोटो लेने के बाद सबसे बड़ा डाउट यही रहता है कि यार अब snapseed में एडिट करूँ या लाइटरूम में? तो आप ऐसे अकेले नहीं हो, ऑलमोस्ट हर मोबाइल फोटोग्राफर को यही डाउट रहता है। और इस वीडियो में मैं आपको पांच बेनिफिट्स लाइटरूम के और पांच snapseed के बेनिफिट्स बताने वाला हूँ, ताकि आप डिफरेंशिएट कर पाओ कि किस तरह की फ़ोटो में कैसी प्रोसेसिंग के लिए आपको snapseed या लाइटरूम यूज़ करना चाहिए। मतलब ये क्वेश्चन तो वैसे ही हो गया अगर मैं पूछूं कि आईफोन बेटर है या सैमसंग या कैनन या नाइकॉन, बट हम वहाँ नहीं जाते, अभी हम बात कर रहे हैं एडिटिंग की। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा lightroom mobile एप्लीकेशन की, और यहाँ पे सबसे बड़ा बेनिफिट जो मुझे लगता है आप यूज़ करते हो वो है लाइब्रेरी। लाइब्रेरी में आपको फ़ायदा क्या मिलता है, अगर फॉर एग्जांपल मैं एक फ़ोटो को एडिट कर रहा हूँ, प्रोसेस कर रहा हूँ और पाँच मिनट बाद मुझे लगता है कि इसको मैं वापस थोड़े टाइम बाद रिविजिट करूँगा या गलती से मैंने दूसरी इमेज ओपन कर ली, तो इसका बेनिफिट क्या है, आपका एक पूरा कैटलॉग मेंटेन रहता है, आप किसी भी टाइम उस वापस इमेज को रिविजिट कर सकते हो और कभी भी वहाँ से रिज्यूम कर सकते हो। snapseed में ये चीज़ नहीं होती, एक बार आप इमेज को लेके आए, थोड़ा प्रोसेस करा, जैसे ही आप नई इमेज खोलोगे आपकी पुरानी इमेज के जो भी एडिट्स होंगे सब गायब हो जाएंगे, और वो चीज़ मुझे कहीं ना कहीं snapseed की ये चीज़ अच्छी नहीं लगती। अब कलर ग्रेडिंग एक ऐसा टूल है जो आपको snapseed में नहीं मिलता। लाइटरूम में आप जैसे ही कलर ग्रेडिंग में जाओगे आपको हाईलाइट, शैडोज और मिड टोन्स इन तीनों को इंडिविजुअली एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलता है और आपको ये सर्कल सी शेप का एक आइकन दिखेगा। इसका मतलब है आप पूरे स्पेक्ट्रम में जो आप कलर सोच सकते हो वो कलर आप शैडोज, हाईलाइट्स या मिड टोन्स में दे के कुछ अलग अलग टाइप की कलर ग्रेडिंग कर सकते हो, जो अगेन snapseed में पॉसिबल नहीं है। Then colours की अगर मैं बात करूं तो मैं अपना फेवरेट फीचर कैसे भूल सकता हूं, और वो है एच एस एल। आप यहाँ पे जब इस आइकन पे क्लिक करोगे आपको ह्यू, सैचुरेशन, ल्यूमिनेंस की ऑप्शन मिलेंगी, एट प्राइमरी कलर्स आपको दिखेंगे। तो आप red, orange, yellow, green, blue, इन सब की जो ब्राइटनेस है, ह्यू है और सैचुरेशन है वो इंडिविजुअली मैनेज करके अपनी इमेज में प्रोसेसिंग कर सकते हो। तो मान लो अगर मेरी फोटो में कुछ ग्रीनरी है और मैं सिर्फ ग्रीन कलर को ज़्यादा सैचुरेट करना चाह रहा हूँ या फिर ब्राइटनेस एडजस्ट करना चाह रहा हूँ, तो मैं सिर्फ ग्रीन कलर्स के स्लाइडर्स एडजस्ट करके वो चेंजेस कर सकता हूँ, जो अगेन snapseed में अभी तक वो ऑप्शन नहीं अवेलेबल है। Moving on to next benefit of Lightroom, और वो है डी हेज टूल। अगेन मेरा फेवरेट टूल है। जब भी मुझे लगता है मेरी फोटो में स्काई है या बहुत अच्छा लैंडस्केप है, मैं डी हेज को हल्का सा इंक्रीज कर देता हूँ। और इससे क्या फ़ायदा मिलता है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे जो स्काई में बूस्ट है, क्लैरिटी है और वो जो इम्पैक्ट आता है स्काई का, स्पेशली कलर्स भी थोड़े बूस्ट हो जाते हैं, वो चीज़ अगेन मुझे snapseed में नहीं देखने को मिलती। बट एक चीज़ आप ध्यान रखना, डी हेज स्लाइडर बहुत जल्दी आपको अच्छा लगेगा, तो बहुत दस पंद्रह परसेंट तक ही आप उसको लेके जाओ, उससे ऊपर आप लेके जाओगे तो कहीं ना कहीं इमेज में मेजेंटा और पर्पल टोन आ सकता है, जो थोड़ा सा इमेच्योरिश लुक दे सकता है। तो snapseed में तो हमें शार्पनिंग का ऑप्शन मिलता है, बट लाइटरूम में वो नेक्स्ट लेवल पे जाता है, जहाँ पे आप मास्किंग टूल को यूज़ करके अगर एक थंब से स्लाइडर वाला मूव करोगे मास्किंग का और दूसरे एंड पे आप अगर अपना थंब रखोगे तो आप इस तरीके से सेलेक्टिवली शार्पनेस कर सकते हो अपने सब्जेक्ट के आउटलाइन पे या डिफाइंड एरिया पे, जो snapseed में अगेन आपको वो कंट्रोल नहीं मिलता।
नेक्स्ट एडवांटेज मुझे Lightroom का जो लगता है वो है सिलेक्टिव एडिटिंग। अब ऑब्वियसली ये पेड वर्जन में अवेलेबल है तो कुछ लोगों के लिए रिस्ट्रिक्टेड रहेगा, बट अगर आप वो वाला वर्जन यूज़ कर रहे हो तो आप रेडियल फिल्टर, एडजस्टमेंट ब्रश या ग्रेजुएटेड फिल्टर को यूज़ करके आप सेलेक्टिवली अपनी फोटो में एडजस्टमेंट्स कर सकते हो। तो मान लेते हैं अगर आप लैंडस्केप की फोटो एडिट कर रहे हो तो इस तरीके से आप इन तीन लाइन्स में जितना गैप रखोगे उतना ज़्यादा फेदरिंग करके आप अपने इफेक्ट्स को अप्लाई कर सकते हो। सिमिलरली अगर आप सिलेक्टिव एरिया पे कुछ ब्रश करना चाह रहे हो तो आप सिलेक्टिव ब्रश से कर सकते हो, जो snapseed में कुछ लिमिटेशंस के साथ आता है। अब अगर मैं snapseed की बात करूं तो सबसे पहला बेनिफिट मैं सिलेक्टिव एडिटिंग से ही शुरू करूंगा। अब snapseed की अगर मैं बात करूं ना, बहुत ईजी टू यूज़ है, बहुत अगर आप एक जस्ट लेमैन हो, आपको इतना टेक्निकलिटीज़ में नहीं जाना Lightroom में जाके। snapseed में सबसे बढ़िया चीज़ मुझे क्या लगती है, सिलेक्टिव टूल पे गया, किसी भी एक पॉइंट पे मैंने टैप करा, उसको एक्सपैंड करा पिंच करके, और अब अगर मैं वहाँ पे ब्राइटनेस को कॉन्ट्रास्ट, शार्पनेस या क्लैरिटी एडजस्ट करना चाह रहा हूँ वो मैं कर सकता हूँ। I know limited controls हैं, बट स्टिल आप वो चीज़ कर सकते हो बाय टेकिंग मैचिंग पिक्सल्स। उसके बाद एक बढ़िया चीज़ मुझे snapseed में क्या लगती है, एक्सपैंड टूल। अब कई बार क्या होता है, हमें इंस्टाग्राम पे फोटो अपलोड करनी होती है वाइट बॉर्डर्स के साथ या हल्का सा एरिया में वाइट एरिया डालना होता है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक्सपैंड टूल यूज़ करता हूँ और इसको मैं वाइट वाले मोड पे जब एक्सपैंड करूँगा ना साइड में ऊपर नीचे, तो इस तरीके से मैं वाइट बॉर्डर्स लेके आ सकता हूँ अपने हिसाब से। और एक और यहाँ पे ट्रिक है, अगर आपकी इमेज में कुछ ऐसा एरिया है जो थोड़ा प्लेन है और आपको लगता है आप उसको एक्सपैंड करना चाह रहे हो, तो इसका जो मैजिक वाला टूल है वो अगर आप ऑप्शन लेते हो, what ever it's called, तो उसको आप अगर एक्सपैंड करोगे तो चांसेस हैं कि आप काफ़ी क्लीन तरह से उसको एक्सपैंड कर सकते हो और इन अ वे आप इमेज को कुछ इस तरीके से बना सकते हो। अच्छा, तो अब मैं बात करता हूँ टेक्स्ट टूल की, जो अगेन काफ़ी यूनिक है snapseed में। आप इस तरीके से let's suppose आपको इमेज में कुछ टेक्स्ट डालना है, अब मैं क्या करता हूँ, इंस्टाग्राम स्टोरी में आपने कई बार देखा होगा इस तरह की इमेजेस जहाँ मैं डालता हूँ कि जो टेक्स्ट है वो इमेज के पीछे अपीयर होता है। तो बहुत सिंपल टेक्निक है, सीधा आप टेक्स्ट डाल दो अपनी इमेज के ऊपर, उसके बाद आप इस तरीके से एडिट में जाके आप ब्रश वाला जब टूल उसको सेलेक्ट करोगे, then वहाँ पे आप मैनुअली उसको इरेज करके कुछ इस तरीके का अचीव कर सकते हो रिजल्ट। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है, मैंने अपने इंस्टाग्राम में रील डाली है, वहाँ जाके चेक कर लेना। अब लास्ट में मैं snapseed के एक बहुत बढ़िया चीज़ बताऊंगा और वो है पोर्ट्रेट्स प्रोसेस करने के लिए। आपको दो चीज़ें मिलती हैं, पोर्ट्रेट एंड हेड डिटेक्शन या ऐसा कुछ फीचर है। तो आप इन टूल्स को यूज़ करके क्या कर सकते हो, आपका जो फोकस है ना ब्राइटनेस का, वो कई बार फेस पे आप ला सकते हो, स्किन को थोड़ा सा स्मूथ कर सकते हो, आईज़ को ब्राइटन अप कर सकते हो। और ये ऐसे टूल्स हैं जो एआई पे काम करते हैं, जो अभी तक मुझे Lightroom में नहीं देखने को मिले। तो snapseed में एक ही बढ़िया चीज़ है कि अगर आप पोर्ट्रेट्स थोड़े ज़्यादा शूट करते हो ना और इतना इन डेप्थ में जाके आप नहीं करना चाह रहे Lightroom में हार्ड वर्क, तो snapseed में आप एआई टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हो। और हेड वाला बड़ा कूल फीचर है, इसमें आप स्माइल एडजस्ट कर सकते हो और बहुत चीज़ें हैं जिसको आप मैनेज करके अपने पोर्ट्रेट्स में कुछ कुछ एडजस्टमेंट्स कर सकते हो। तो ये थे कुछ बेनिफिट्स Lightroom के और snapseed के।
बाकी आप लोग कमेंट करके बताना आपका प्रेफरेंस क्या रहता है। अब एंड में ये पॉइंट आता है कि भैया snapseed यूज़ करना चाहिए या लाइटरूम। देखो मैं जो भी फ़ोन यूज़ करता हूँ एडिटिंग के लिए, चाहे टैबलेट हो चाहे कोई भी सिस्टम हो, स्मार्टफोन में मैं हमेशा snapseed और लाइटरूम दोनों डाल के रखता हूँ। अगर मैं बात करूँ अपने यूज़ की, snapseed मैं सिक्सटी परसेंट यूज़ करता हूँ, फोर्टी परसेंट लाइटरूम यूज़ करता हूँ। snapseed क्या है, अगर मुझे लग रहा है कि इमेज में थोड़ा सा कलर करेक्शन होना है, बहुत माइनर सा एक्सपोजर एडजस्टमेंट्स करना है, या मुझे स्टोरी के लिए इमेज को ट्वीक करना है, Snapseed is the best option. Lightroom मैं तब प्रेफर करूँगा जब मुझे अच्छे से टाइम दे के कलर ग्रेडिंग करना है, कलर को अच्छे से मैनेज करना है, और जैसे मैंने बताया डी हेज टूल है, सेलेक्टिव एडिटिंग है, वो सारी चीज़ें पूरा प्रिसाइसली प्रोसेस करने के लिए लाइटरूम यूज़ होगा। So that's it. I hope ये वीडियो आपको हेल्प करता है। अगर करता है तो शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ। I will see in the next video. तब तक take care and keep clicking and keep editing.